Hello everyone, welcome back to my channel Apoorva's kitchen secret.
Ingredients मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है, आप वहाँ पे जाके भी चेक कर सकते हो।
Manchurian balls बनाने के लिए ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे Ginger, Garlic, Green Chilli और Onion, ये तीनों को मैंने कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे गाजर लिया है, इसको भी मैंने कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो चॉप भी कर सकते हैं बारीक, मैंने इन सबको कद्दूकस किया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ये Maida लिया है, Maida बाइंड करने के लिए लिया है मैंने। और उसके बाद ये मैंने Cornflower लिया है, नमक लिया है और ये मैंने चार कप मेजरमेंट कप से Patta Gobi लिया है, जिसको कि मैंने कद्दूकस कर लिया। पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो यूज़ करेंगे, नहीं तो नहीं। उसके बाद मैं यहाँ पे नमक डालूंगी। नमक आप अपने taste के अकॉर्डिंग डालना। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे डालूंगी Ginger, Garlic और Onion, ये तीनों को जो मैंने कद्दूकस किया था ये सब मैं डाल दूंगी। सारे इंग्रेडिएंट्स हम वन बाय वन डालेंगे। तो उसके बाद मैंने ये सारे इंग्रेडिएंट्स डाल दिए हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे गाजर। यहाँ पे मैंने गाजर को कद्दूकस किया हुआ है। अगर आप चाहे तो आप इसको बारीक भी चॉप करके डाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको कद्दूकस ही करना है, बट आपको बारीक चॉप करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अगर आपके पास गाजर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसको स्किप कर सकते हो। बिना गाजर का भी आपका जो Manchurian Balls है वो बहुत ही अच्छा बनता है। तो मैंने इसमें गाजर डाल दिया है। उसके बाद इसमें मैं डालूंगी Maida. Maida यहाँ पे मैं चार बड़े चम्मच डालूंगी। यहाँ पे हम Maida इसलिए यूज़ करेंगे, इससे क्या होता है कि आपका जो Manchurian Balls है वो अच्छे तरीके से बाइंड होगा, तो इसके लिए हम यहाँ पे Maida यूज़ कर रहे हैं। बट आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको इतना ज़्यादा Maida नहीं डाल देना है कि जब आप Manchurian खाओगे तो आपके मुंह में सिर्फ Maida Maida लगेगा। आपको उतना भी Maida नहीं डालना है, आपको सिर्फ इतना Maida डालना है कि आपका ये जो Patta Gobi है ना वो सिर्फ बाइंड हो सके, इसके लिए हम यहाँ पे Maida डालेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे Cornflower. Cornflower हम इसलिए ले रहे हैं, इससे क्या होगा कि जो Manchurian Balls है वो क्रंची बनेगा, इसके लिए हम Cornflower ले रहे हैं। और Maida हम बाइंड करने के लिए लेते हैं। उसके बाद हम इन सबको एक साथ अच्छे तरीके से मिलाएंगे। यहाँ पे पानी की जरूरत नहीं है क्योंकि Onion में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पानी होता है और हमने Onion को कद्दूकस किया है, इसके लिए यहाँ पे पानी की जरूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला रही हूँ। आपको बस Maida और Cornflower इतना डालना है कि वो बाइंड हो सके, ज़्यादा आपको नहीं डालना है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो बॉल है अच्छे तरीके से बन रहा है। इसी तरीके से आपके बॉल बनने चाहिए। तो मैं इसी तरीके से सारे बॉल्स को मैं बना लूँगी एक एक करके। आपको बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, उससे क्या होगा आपका जो Manchurian Balls है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। यहाँ पर मैंने एक और Manchurian बॉल बना लिया है। अगर आप चाहो तो इससे छोटा भी Manchurian बॉल बना सकते हो। और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम हाई कर दिया है और मैंने तेल गर्म कर लिया है। उसके बाद मैं एक एक करके सारे Manchurian Balls इसमें डालूंगी। आप Manchurian बॉल अपने साइज अपने उसके अकॉर्डिंग बना सकते हो।
यहाँ पर तेल गर्म हो गया है और मैं एक एक करके सारे Manchurian Balls इसमें डाल दूँगी। फ्राई करते टाइम आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। जब आप फ्राई करते हो तो यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने Medium रखा है और उसके बाद जब ये एक साइड अच्छे तरीके से फ्राई हो जाएगा तो मैं गैस का फ्लेम लो कर दूँगी और लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से इसको पकने दूँगी। अगर आप इसको लो फ्लेम पे नहीं पकाएँगे तो आपके जो Manchurian Balls है वो अंदर तक अच्छे से पकेंगे नहीं, वो कच्चे रह जाएँगे। इसलिए आपको लो फ्लेम पे फ्राई करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यहाँ पे इसको लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से फ्राई किया है और जब ये फ्राई हो गया है तो मैं सारे Manchurian Balls को मैं टर्न कर दूँगी, पलट दूँगी। उसके बाद मैं Manchurian Balls को दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से फ्राई करूँगी। और जब दो तीन मिनट तक वो पक जाएगा अंदर तक तो मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम Medium करके इसको मैं फिर से फ्राई करूँगी। आपको ध्यान रखना है कि लो फ्लेम पे इसको फ्राई करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने लो फ्लेम पे फ्राई नहीं किया तो आपका ये जो Manchurian Balls है वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके का दिखेगा फ्राई करने के बाद। तो इसी तरीके से मैंने सारे जो Manchurian Balls है उसको फ्राई कर लिया है और अब मैं इसमें बनाऊँगी ग्रेवी। यहाँ पे मैं Dry Gravy बनाऊँगी। अगर किसी ने मेरी manchurian gravy की रेसिपी नहीं देखी है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। उसके बाद मैंने एक कढ़ाई ली है और उसमें तेल डाल दिया है और इसको हाई फ्लेम पे मैंने तेल को गर्म कर लिया है। और जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे लहसुन। लहसुन को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। उसके बाद मैं इसको डाल दूँगी तेल में और इसको हाई फ्लेम पे मैं फ्राई कर लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है Capsicum, जिसको मैंने अच्छे तरीके से कट कर लिया है और इसको भी मैं डाल दूँगी तेल में और इसको मैं फ्राई कर दूँगी। इसको मैं अच्छे तरीके से भून लूँगी हाई फ्लेम पे। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम जो है हाई रखा है, लो नहीं रखा है। तो मैं इन सबको अच्छे तरीके से मिला लूँगी हाई फ्लेम पे। यहाँ पर मैंने लिया है Coriander, जिसको मैंने बारीक जो है कट कर लिया है और इसको भी मैं डाल दूँगी। इससे बहुत अच्छा taste आता है, इसके लिए हम यहाँ पे Coriander यूज़ कर रहे हैं। और मैं इन सबको फिर से एक बार मिला लूँगी। और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम जो है वो लो रखा है। यहाँ पर मैंने लिया है Spring Onion. सो मैं जब भी इस तरीके की रेसिपी बनाती हूँ तो आपको बोलती हूँ Spring Onion यूज़ करने के लिए। सो एज़ यूजुअल मैं इस वीडियो में भी आपको यही कहूँगी कि आप Spring Onion ज़रूर डालें, इससे बहुत अच्छा taste आता है। तो मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम लो रखा है और मैं इसको फिर से एक बार अच्छे तरीके से मिला लूँगी। Spring Onion से बहुत अच्छा taste आता है, इसलिए मैं आपको हर वीडियो में यही बोलती हूँ कि आप Spring Onion ज़रूर यूज़ करें। उसके बाद यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है और यहाँ पे मैंने डाला है ये एक चम्मच के करीब Green Chilli. उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है रेड चिल्ली सॉस। अगर आप और भी ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हो तो आप Green Chilli का पेस्ट भी डाल सकते हो। एक चम्मच मैंने यहाँ पे विनेगर लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ये सोया सॉस लिया है। यहाँ पे मैं एक और चम्मच सोया सॉस डालूँगी और इन सबको मैं एक बार अच्छे तरीके से मिला लूँगी और गैस का फ्लेम मैंने हाई रखा है।
तो मैं इसको अच्छे तरीके से मिला लूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है पानी। पानी की क्वांटिटी हमको ज़्यादा नहीं डालनी है क्योंकि हमको ग्रेवी ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बनानी है। और यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम हाई रखा है कि ये अच्छे तरीके से बॉयल हो जाए। और जब ये बॉयल हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। तो मैंने यहाँ पे कॉर्नफ्लोर लिया है और इसे मैं पानी डालूँगी और अच्छे तरीके से इसका एक पेस्ट बना लूँगी। तो मैं इन दोनों को मिला लूँगी पानी और कॉर्नफ्लोर को एक साथ। मिलाने के बाद मैं ये जो कॉर्नफ्लोर जो है ये इसमें डाल दूँगी ग्रेवी में। इससे क्या होता है, जो आपका जो ग्रेवी है वो थिक होता है, इसके लिए हम इसमें कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं। तो यहाँ पे हम एक एक बार करके डालेंगे कॉर्नफ्लोर का पेस्ट जो हमने बनाया है अभी, और इसको एक बार बॉयल होने के लिए रख देंगे। एक बार इसको मिला लेंगे अच्छे तरीके से। हाई फ्लेम यहाँ पे मैंने रखा है और इसको अच्छे तरीके से बॉयल कर लेंगे। यहाँ पे हम ग्रेवी की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं बना रहे हैं, इसलिए पानी हमने ज़्यादा नहीं डाला है। और यहाँ पे मैं फिर से एक बार सोया सॉस डालूँगी। आपको ध्यान रखना है कि सोया सॉस में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नमक रहता है, तो इसलिए आप नमक उसके अकॉर्डिंग ही डालना। तो यहाँ पे मैं फिर से इसको मिला लूँगी। बाकी की जो ग्रेवी है हम उसको एक अलग बर्तन में रख लेंगे और मैं बताऊँगी कि उसका आपको क्या करना है। उसके बाद हम इसमें Manchurian balls डालेंगे जो हमने पहले बनाया था। आप देख सकते हैं ये जो Manchurian balls है कितना क्रंची दिख रहा है। अगर आप वो सारे जो टिप्स हैं जो मैंने आपको बताया है, अगर आप वो फॉलो करोगे तो आपका ये जो Manchurian balls है वो बहुत ही क्रंची बनेगा। उसके बाद मैंने इसको ग्रेवी में डाल दिया है और इसके ऊपर मैं और ग्रेवी डाल दूंगी जो हमने अलग से रखा था। इससे क्या होता है और भी अच्छा taste आएगा इसके ऊपर से। हमारा ये जो dry manchurian है रेडी हो गया है। इसके ऊपर मैंने Spring onion और Coriander डाल दिया है, इससे अच्छा taste आता है। सो गाइस, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे हिट करें कि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन आए। लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।